How to fix 1 plus 1 OTG not working problem नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकराज योटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने 1 plus की रिवाइस में OTG not working problem solve कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपका जो OTG काम नहीं कर रहें तो आप क्या solution कर सकते हैं कैसे आपका problem solve होगा यही मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूँ ठीक है लेकिन दोस्तों यहां पर कुई device में जो है OTG बिल्कुल support नहीं करते हैं और कुई device में जो है OTG बिल्कुल अच्छे तरह के सब्फोर्ट करते हैं ठीक है तो आपको दोस्तों पेरे तो वही जानना बहुत ज़रूरी कि आपके mobile पर मोबाइल पर jj काम करते हैं यह तो उसके बाद भी दोस्तों अगर आपके मुबाइल पर काम करते हैं OTG फिर भी काम नहीं हो रहा है ठीक है प्रॉब्लम हो रहा है OTG के अबल के द्वारा तो आप इस वीडियो को देखें मैं आपको कुछ सॉलुशन बताऊंगा जिसके मतलब से अब अपने प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो दोस्तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो आपको यहाँ पर सबसे पहले तो क्या करना है आपके जो OTG केबले उसको ही चेक करना है एक बार दोस्तो मोबाइल को रिश्टार्ट कीजिए मोबाइल रिश्टार्ट करने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है OTG केबल को चेक करना है कई से भी तूटा हुआ है यह नहीं है और आपके मोबाइल के लिए सपोर्टेट है यह नहीं ठीके तो जब आप कॉंफोर्म कर लोगे यह और जिनल है आपके मोबाइल पर सपोर्ट भी कर लोगे तो आपका प्रsl Quand Oke D अगर अभी भी आपको problem आ रहा है तो दोस्तों आप mobile को safe mode पे reboot करें उसके लिए mobile के जो power button है उसको press and hold कीजिए power of के button पे 2 second click करके रखिए और ok कर दीजिए mobile safe mode पे reboot हो जाएगा जैसे mobile आपको safe mode पे reboot होगा आप दुबारा से otg को connect करें और उसके बाद देखें दोस्तों आपका problem fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने otg not working problem solve कर सकते हैं by any chance अभी भी आपको problem आ रहा है तो दोस्तों हो सकते हैं आपके otg cable का pin खराब हो गया होगा या फिर आपके mobile पे जो pin है ठीक है जहाँ पे आप otg को connect कर रहा है उसका जो पीन है वो खराब हो चुका होगा ठीक है तो इसको confirm करने के लिए आप mobile को एक बार चार्ज करके देखे अगर चार्ज हो रहा है लेकिन आपका otg है वो ही काम नहीं कर रहा है तो otg cable को change कीज़े प्राब्लम solve हो जाएगा लेकिन मान लीज़े चार्जिंग भी नहीं हो रहा है otg cable भी काम नहीं कर रहा है तो आपको simply किसी भी service center पर जाना है उनसे आपको advice लेना है वो आपका problem solve definitely करतेगा तो यह था solution otg not working problem और दोस्तो लास्ट में मैं आपको एक option और बता रहता हो जो कि दोस्तो यहाँ पर है system पर जाए और उसके बाद system update पर जाके आपने system को up to date कर लीज़ेगा ठीक है तो system को impulse solution otg not working problem के related उमीद करते हैं आपको यह video पसने होगा thanks for watching